अश्कार मेरा नाम है साजेब और आप देखना सुरू कर चुके हैं नेक्ष्ट नाइन नियूज नेशन पुरे भारत में अभी फिलाल एक राजनीतिक माहौल जो है गरमायावा है वो आम आदमी पाटी जो मुख्य विपक्ष की दोड में सबसे जादा आगे चल रही है और उसकी लड़ाई अभी बिजेपी से चल रही है शराब निती को ले करके ये लड़ाई इन दोनों के बीच चल रही है और लगातार इसमें नए नए मोडा रहे है कल भाजपा ने एक इस्टिंग ऑपरेशन पेस किया संबित पातरा ने एक इस्टिंग ऑपरेशन पेस किया जिसके मदद से उन्होंने चाहा कि मनीश सी सोधिया और अरविंद के जरिवाल के राज खोल दिये जाए लेकिन उस पर मनीज सिसोधिया ने कहा कि यह जो है इस तरीके के कई इस्टिंग ओपरेशन हमारे पास हैं और बाजपा यह सारी चीजे ना करे इससे कोई फैर मतलब उन्होंने एक मतलब हलके अंदाज में उस सारे इस्टिंग ओपरेशन को नकार दिया सिर्य से खारिच कर दिया वहीं इन दोनों के बीच क्या कुछ हुआ और क्या लड़ाई हुई दोनों के हम आपको सुनाएंगे कि मनीज सिसोधिया ने क्या कहा और संबीत पातरा ने क्या कहा देखिए वो आज दरसल कटर भ्रस्टाचारी पाटी के रूप में सामने आई है यह आम आदमी पाटी कटर भ्रस्टाचारी पाटी और दिल्ली के जो नेताओं ने कहा था कि यह बेवड़ी सरकार है आज कहीं न कहीं वो साबित हो रहा है बिलकुल ब्लैक एन वाइट में आज इस स्टिंग में आप देखेंगे कि अरविंद केजरिवाल और उनके सिपह सलार मनी शिशोदिया ने किस प्रकार से मोटा माल कमाया है अपने मित्रों से कैसे पैसे कमाए है कैसे दलाली ली है कमीशन को हिंदी में दलाली कहते हैं और यही बात आज इस टिंग उपरेशन में सामने आएगा कि किस प्रकार लोग दलाली देने के लिए अर्विंद केज्रिवाल और मनीशी शोदियाजी के पास जाते थे और यह सारा का सारा स्टिंग जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना from the horse's mouth उस व्यक्ती के मुह से सुनेंगे जो व्यक्ती खुद मनीशी शोदियाजी के हाथों में पैसा पकड़ाता था मोटा माल जो मनीशी शोदियाजी को दलाली और कमीशन के रूप में देता था तो सनी मारवा के पिताजी हैं जिनका नाम है कुलविंदर मारवा ये सब एक साथ काम करते हैं एकी कमपनी में डारेक्टर इत्यादी है बेटे पिता सब तो ये कुलविंदर मारवा का एक स्टिंग कॉपरेशन सामने आया है जिसमें वो पूरा मोडेस ओपरेंडाई किस प्रकार से कमीशन खाया जाता था और केजरिवाल सरकार की नीती कैसी थी इसका परदाफास करते हैं तो FIR में लिखा उसके बेस पे मेरे घर पे रेडल वा दी घर पे कुछ नहीं मिला मेरे परिवार का लॉकर तलाश लिया बैंक का उसमें कुछ नहीं मिला अब जब सीबी आई से एक तरह से क्लीन चिट मिल गई कि जी इनके पास तो कुछ नहीं मिल रहा तो अब बीजेपी कह रही है जी देखो सीबी आई नहीं ढूट पाई अब हम इस्टिंग करके देंगे फिर वो कोई सड़क पे चौराई पे खड़े हो के किसी को गाड़ी पे बिठा के कुछ कहते हैं उसके कोई सवाल जवाब करते हैं वो इस्टिंग है मजा के एक हो ऐसे इस्टिंग मेरे पास भी है मैं भी दे दूँगा कल बहुत सारे फिर आप उसको भी चलाना वो आज दरसल कटर भ्रस्टाचारी पाटी के रूप में सामने आई है ये आम आदमी पाटी कटर भ्रस्टाचारी पाटी और दिल्ली के जो नेताओं ने कहा था कि ये बेवड़ी सरकार है आज कहीं न कहीं वो साबित हो रहा है बिल्कुल ब्लैक एन वाइट में आज इस स्टिंग में आप देखेंगे कि अरविंद केजरिवाल और उनके सिपह सलार मनी शिशोदिया ने किस प्रकार से मोटा माल कमाया है अपने मित्रों से कैसे पैसे कमाये है कैसे दलाली ली कमीशन को हिंदी में दलाली कहते हैं और यही बात आज इस स्टिंग आपरेशन में सामने आएगा कि किस प्रकार लोग दलाली देने के लिए अरविंद केजरिवाल और मनी शिशोदिया जी के पास जाते थे और एक मोटी दलाली कमा करके दिल्ली के एकसाइस पॉलिसी को लाया गया दिल्ली को नुकसान में ढखेला गया और अपने को प्रॉफिट में रखा गया और ये सारा का सारा स्टिंग जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना फ्रम दे हॉर्सेज माउट उस व्यक्ति के मुह से सुनेंगे जो व्यक्ति खुद मनीश शिशोदिया जी के हाथों में पैसा पकड़ाता था मोटा माल जो मनीश शिशोदिया को दलाली और कमीशन के रूप में देता था आप खुद उस व्यक्ति के मुह से सुनेंगे आपने देखा होगा जो आरोपी लिस्ट है सी बी आई की उसमें तेरह नंबर आरोपी जो है उसका नाम है सनी मारवा तो सनी मारवा के पिताजी हैं जिनका नाम है कुलविंदर मारवा ये सब एक साथ काम करते हैं एकी कमपनी में डारेक्टर इत्यादी है बेटे पिता सब तो ये कुलविंदर मारवा का एक स्टिंग ऑपरेशन सामने आया है जिसमें वो पूरा मोडेस ओपरेंडाई किस प्रकार से कमीशन खाया जाता था और केजरिवाल सरकार की नीती कैसी थी इसका परदाफास करते हैं देखो इन्होंने भारती जंता पार्टी काफी दिन से चिला रही है खपला हो गया खपला हो गया कभी 1300 करोड कभी 8000 करोड कभी 500 करोड कभी 144 करोड कभी 30 करोड फिर CBI से उन्होंने FIR कराई तो CBI ने भी धून धांड के दूर से कहीं से स्ट्रेच करके दो कंपनियों के बीच की किसी वाइड डीलिंग को जबरदस्ती मेरे उपर थोपने की कोशिश की वो भी सोर्सिस के हवाले से तो FIR में लिखा उसके बेस पे मेरे घर पे रेडल वा दी घर पे कुछ नहीं मिला मेरे परिवार का लॉकर तलाश लिया बैंक का उसमें कुछ नहीं मिला अब जब CBI से एक तरह से क्लीन चिट मिल गई कि जी इनके पास तो कुछ नहीं मिल रहा तो अब BJP कह रही है जी देखो CBI नहीं ढूट पाई अब हम इस्टिंग करके देंगे फिर वो कोई सड़क पे चौराई पे खड़े हो के किसी को गाड़ी पे बिठा के कुछ कहते हैं उसके कोई सवाल जवाब करते हैं वो इस्टिंग है मजा के एक हो ऐसे इस्टिंग मेरे पास भी है मैं भी दे दूँगा कल बहुत सारे फिर आप उसको भी चलाना वो आज दरसल कटर भ्रस्टाचारी पाटी के रूप में सामने आई है यह आम आदमी पाटी कटर भ्रस्टाचारी पाटी और दिल्ली के जो नेताओं ने कहा था कि यह बेवडी सरकार है आज कहीं न कहीं वो साबित हो रहा है बिल्कुल ब्लैक और वाइट में आज इस स्टिंग में आप देखेंगे कि अरविंद केजरीवाल और उनके सिपह सलार मनी शिशोदिया ने किस प्रकार से मोटा माल कमाया है अपने मित्रों से कैसे पैसे कमाये हैं कैसे दलाली ली कमीशन को हिंदी में दलाली कहते हैं और यही बात आज इस स्टिंग आपरेशन में सामने आएगा कि किस प्रकार लोग दलाली देने के लिए अरविंद केजरीवाल और मनीशी शोदिया जी के पास जाते थे और एक मोटी दलाली कमा करके दिल्ली के एकसाइस पॉलिसी को लाया गया दिल्ली को नुकसान में धकेला गया और अपने को प्रॉफिट में रखा गया और ये सारा का सारा स्टिंग जिसको अंग्रेजी में कहते हैं न from the horse's mouth उस व्यक्ति के मुह से सुनेंगे जो व्यक्ति खुद मनीश शिशोदिया जी के हाथों में पैसा पकड़ाता था मोटा माल जो मनीश शिशोदिया को दलाली और कमीशन के रूप में देता था आप खुद उस व्यक्ति के मुह से सुनेंगे आपने देखा होगा जो आरोपी लिस्ट है cbi की उसमें 13 नंबर आरोपी जो है उसका नाम है सनी मारवा तो सनी मारवा के पिताजी हैं जिनका नाम है कुलविंदर मारवा ये सब एक साथ काम करते हैं एक ही कंपनी में डारेक्टर इत्यादी है बेटे पिता सब तो ये कुलविंदर मारवा का एक स्टिंग ऑपरेशन सामने आया है जिसमें वो पूरा मोडेस ओपरेंडाई किस प्रकार से कमीशन खाया जाता था और केजरिवाल सरकार की नीती कैसी थी इसका परदाफास करते हैं वो भी सोर्सिस के हवाले से तो FIR में लिखा उसके बेस पे मेरे घर पे रेडल वा दी घर पे कुछ नहीं मिला मेरे परिवार का लॉकर तलाश लिया बैंक का उसमें कुछ नहीं मिला अब जब CBI से एक तरह से क्लीन चिट मिल गई की जी इनके पास तो कुछ नहीं मिल रहा तो अब BJP कह रही है जी देखो CBI नहीं ढूट पाई अब हम इस्टिंग करके देंगे फिर वो कोई सड़क पे चौराई पे खड़े हो के किसी को गाड़ी पे बिठा के कुछ कहते हैं उसके कोई सवाल जवाब करते हैं वो इस्टिंग है तो देखा आपने किस तरीके से संबित पातरा इलजाम लगा रहे थे वही मनीश सी सोधिया ने क्या कुछ कह करके इलजामों को खारीच कर दिया फिलाल आज की इस खबर में इतना ही तब तक के लिए बने रहे और देखते रहे नेक्रणाई निउस नेशन